हेलो एवरीवन, मैं पूजा और दोस्तों स्वागत करती हूँ आपका stressfreegardening पे। अब हम नर्सरी जाएंगे कुछ फ्लावरिंग प्लांट लेने विंटर के, तो साथ में हमें नज़र आएंगे कुछ प्यारे प्यारे छोटे छोटे गमलों में लगे हुए सक्यूलेंट्स। बहुत से सक्यूलेंट्स ऐसे होते हैं जो हमेशा हमारे गार्डन में बने रह सकते हैं, जिनकी अगर हम थोड़ी सी केयर करें और छोटी छोटी बातों का ध्यान रखें तो। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कुछ ऐसे सक्यूलेंट्स जो आप अपने गार्डन में हमेशा बनाए रख सकते हैं थोड़ी सी देखभाल के साथ। इनमें से ज़्यादातर सकुलेंट आप एक पत्ती से यानी एक लीफ से भी ग्रो कर सकते हैं। वो भी बीच में बता दूंगी आपको कि कौन से ऐसे सकुलेंट हैं जिनको आप पत्ती से ग्रो कर सकते हैं, जिनसे एक्चुअल में प्लांट बन जाता है। तो एक एक प्लांट आपको पास से दिखाऊंगी, यहीं नीचे मैंने प्लांट्स रखे हैं, थोड़ा पास से दिखाऊंगी ताकि आपको नाम भले ही याद ना रहें, लेकिन उनकी पत्तियों से, कलर से, शेप से आपको याद रहे, अंदाज़ा रहे कि आपको कौन सा सकुलेंट लेना है। अगर आप बिगनर हैं तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी, तो एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपकी ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प हो सके और मेरी ये थोड़ी सी मेहनत आपके ज़्यादा काम आ सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों नंबर एक पर है ये हेवॉर्थिया जेब्रीना प्लांट। इसकी काफ़ी वैरायटी आती हैं। गर्मियों में इसकी जो टिप्स हैं कुछ इस तरीके से ब्राउन हो जाती हैं और अब आपको इस तरीके से नई ग्रोथ इस प्लांट में देखने को मिलेगी। ये देखिए इसमें नई नई ग्रोथ अब निकल कर आ रही है, तो इसका ये बेस्ट सीज़न है, आप ज़रूर लेकर आइए। और गर्मियों में भी ये आराम से चल जाते हैं, आप इंडोर भी इसको रख सकते हैं किसी विंडो के पास, बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं। अगर आपके पास बेबी प्लांट है तो अब आपको उसमें नई ग्रोथ के साथ साथ नए पब भी निकलते हुए नज़र आएंगे अगर प्लांट पुराना है तो। इसके बाद है दोस्तों ये, ये है mother of thousand. Mother of thousand की तीन वैरायटी ऑलमोस्ट आपको देखने को मिलेंगी। उसकी पहचान यही होगी कि पत्तियों के ऊपर इस तरीके से छोटे-छोटे बेबी प्लांट आपको लगे हुए मिलेंगे। तो ये प्लांट भी गर्मियों में आराम से बचता है और बहुत अच्छे से सर्वाइव कर जाता है। कम पानी दें और हल्की धूप दें, आराम से चलता रहेगा। तो ये भी अगर आपको मिलता है तो आप ज़रूर लेकर आइएगा। इसी का मदर ऑफ थाउजेंड की ये दूसरी वैरायटी है, ये देखिए इसमें पत्तियां जो हैं थोड़ी लंबी लंबी होती हैं और ये इनके छोटे छोटे बेबी प्लांट्स होते हैं। जब ये बेबी प्लांट नीचे गिरते हैं तो इस तरीके से नया प्लांट बन जाता है। तो मदर ऑफ थाउजेंड की तीन से चार वैरायटी होती हैं, कोई भी आपको मिले ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको सिर्फ ये देखना है कि यहाँ पर पत्तियों की नोक पर या पत्तियों की किनारियों पर छोटे-छोटे नए प्लांट आपको देखने को मिलेंगे। ये भी गर्मियों में आराम से सर्वाइव करता है और हमारे गार्डन में हमेशा बना रह सकता है। इसको भी पानी कम चाहिए बाकी प्लांट्स की तरह, लेकिन ये थोड़ा पानी ज़्यादा भी हो जाए तो भी टॉलरेट कर लेता है। मदर ऑफ थाउजेंड बेस्ट है, अगर आप बिगनर हैं तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट है ये बुश सेनेसियो और इसका करेक्ट नाम भी मैं आपको स्क्रीन पर दे दूँगी और आप पास से देखेंगे कुछ इस तरीके का ये प्लांट है। ये भी गर्मियों में आराम से बच जाता है। मॉर्निंग की हल्की धूप दें या धूप ना दे, लेकिन ब्राइट लाइट गर्मियों में इसको मिले, बहुत आराम से चल पड़ता है। अगर आपको इसकी कटिंग मिलती है कुछ इस तरीके यहाँ से ऐसे कटिंग मिलती है तो इसकी कटिंग भी आराम से चल जाएगी। अगर कटिंग मिले तो वो भी आप ले सकते हैं आसपास से। तो ये भी बहुत अच्छा प्लांट है हमारे गार्डन में बनाए रखने के लिए, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। दोस्तों इसके बाद जो ये दो प्लांट आप देख रहे हैं ये इचिवेरिया फैमिली से हैं और इचिवेरिया फैमिली से काफ़ी प्लांट आते हैं सकुलेंट के, जिनकी शेप्स और साइजेस डिफरेंट होते हैं। ये दोनों ही हालांकि दो अलग-अलग प्लांट हैं, इनकी शेप और कलर में डिफरेंस आपको नज़र आ रहा होगा। ये दोनों ही प्लांट मैंने लीफ से ग्रो किए हुए हैं, यानी पत्ती से ग्रो किए हुए हैं। ये वाला जो प्लांट है ये दो साल की एज का प्लांट है और पत्ती से ग्रो किया हुआ है, तो आप देख सकते हैं। और ये भी करीब करीब एक साल पुराना प्लांट है। तो लास्ट टू लास्ट ईयर मैंने पत्तियों से इनको ग्रो किया था और उस हिसाब से देखिए पत्तियों से इनकी ग्रोथ कुछ इस तरीके की है। बहुत टाइम ले लेते हैं ये, लेकिन ग्रो तो हो जाते हैं। अगर इनको इनके अकॉर्डिंग कंडीशंस मिले तो और भी फास्ट ग्रोथ ये कर सकते हैं, लेकिन गर्मियों में ज़ीरो ग्रोथ होती है इनकी। इस तरीके से आराम से ये रहते हैं गर्मियों में और इनको बचाना भी आसान होता है। तो इचिवेरिया फैमिली के काफ़ी प्लांट होते हैं, ऐसी नैरो और बड़ी बड़ी लीफ वाले प्लांट और जो कि डार्क कलर में हो, जिनका कलर थोड़ा डार्क रहता है, वो भी गर्मियों में आराम से बच जाते हैं। तो इनमें से भी आप ऐसा कुछ ट्राई कर सकते हैं। इसके बाद है दोस्तों ये मून कैक्टस, और मून कैक्टस में ये रेड कलर है, पिंक कलर और येलो कलर भी आपको मिल जाएगा, तो वो भी आप ट्राई कर सकते हैं। आराम से ग्रो करते हैं, पानी कम दें, महीने में एक बार पानी इनके लिए सफिशेंट होता है, इससे ज़्यादा पानी इनको ख़राब करता है। और सर्दियों में इनको हल्की धूप मिले और गर्मियों में ये ऐसी जगह पर रखे रहें जहाँ पर ब्राइट लाइट काफ़ी अच्छी प्लांट को मिलती रहे, तो ये आराम से ग्रो करते रहते हैं। इसके बाद दोस्तों आता है ये वाला कैक्टस, जिसको बनी कैक्टस बुलाते हैं, और बनी कैक्टस भी आराम से ग्रो कर जाता है। अगर बनी कैक्टस की आपको ये देखिए इसका ये टूट गया है, इस तरीके का एक हिस्सा भी मिल जाता है और इसको आप मिट्टी में लगा देते हैं तो ये बहुत आराम से ग्रो कर जाता है। जैसे कि इस तरीके का आपको लगे और इसको निकालिए और मिट्टी में लगा दीजिए। ड्राई मिट्टी रखिए, थोड़ी सी ज़्यादा गीली मिट्टी ना रखें जब आप कटिंग लगाएं कैक्टस की, तो ये आराम से ग्रो करेंगे। महीने में एक बार पानी दे, बहुत आराम से चलता है कैक्टस। तो बनी कैक्टस के बाद दोस्तों ये है कैलेंकोई, और ये है देसी कैलेंचो भी इसको बुलाता है। देसी कैलेंचो, इसमें रेड कलर के फ्लावर आते हैं जो कि फरवरी, मार्च, अप्रैल में खिलते हैं। इसमें दिसंबर में बड बनना शुरू होते हैं या जनवरी में बनना शुरू होते हैं, और जो कि फिर मार्च में जाकर फरवरी के एंड में ये खिल जाते हैं बहुत अच्छे से। फरवरी के मिड में भी, बाकी आपके प्लांट की ग्रोथ पर भी डिपेंड करता है।
और ये प्लांट जो है एक पत्ती से भी ग्रोथ करता है, एक पत्ती से प्रॉपर प्लांट इसका बन जाता है देसी कैलेंचो का, तो वो भी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसकी पत्ती भी अगर आपको मिल जाए तो वो भी आप ग्रो कर सकते हैं। देसी कलंचों के बाद दोस्तों ये दो प्लांट हैं, ये है white velvet plant, white velvet और ये इसी की फैमिली से है जिसका कलर थोड़ा डिफरेंट है। ये जो वॉन्डरिंग ज्यू है और जो पर्पल हट है उन्हीं की फैमिली से हैं, ये भी सकलेंट में ही काउंट होते हैं। तो इन दिनों आपको ये भी नर्सरी पर मिलेंगे, कोई भी इनमें से मिले ज़रूर ट्राई कीजिएगा, दोनों बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं। तो ये भी बेस्ट प्लांट है जिनको गर्मियों में आराम से बचाया जा सकता है। शेड लविंग प्लांट है, इनको कहीं बालकनी में ऐसी जगह रखें जहाँ पर धूप ना मिले, आराम से ग्रो करते रहेंगे। तो ये भी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर इसके बाद है दोस्तों ये हैप्पी बीन प्लांट, और ये देखिए बहुत ही खूबसूरत लगता है। एक ये वैरायटी आती है, एक में इसकी जो पत्तियां हैं थोड़ी छोटी लेकिन चौड़ी होती हैं। यहाँ से आपको इनमें ये देखिए इस तरीके से एक अलग ही लुक नज़र आएगा। यहाँ से इनका कलर थोड़ा अलग रहता है, खुली खुली सी लगती हैं, थोड़ी थोड़ी मटर जैसी आपको लगेंगी, बीन जैसी भी आप कह सकते हैं और शेप थोड़ी मटर जैसी भी कह सकते हैं। तो ऐसी ये लगेंगी आपको देखने में। स्टेम काफ़ी थिक होती है और ये पत्ती से ग्रो हो जाता है, नहीं नहीं भी ग्रो हो तो इसकी कटिंग भी आराम से ग्रो हो जाती है। लीफ से मैंने इसको ट्राई किया था लेकिन ज़्यादा गर्मियों के दौरान किया था, अब फिर से ट्राई करूँगी तो रिज़ल्ट आपके साथ शेयर करूँगी। लेकिन ये छोटी सी इस तरीके की यहाँ से कटिंग भी मिल जाती है या बेबी प्लांट साइड से काट कर भी आप लगा सकते हैं। तो हैप्पी बीन प्लांट भी गर्मियों में आराम से बच जाता है, बहुत आराम से ग्रो करता है। इसकी रीपॉटिंग मैं आपके साथ शेयर करूँगी। हाल ही में मैंने इसको रीपॉट किया था, वीडियो रिकॉर्ड की थी, तो आपके साथ वो मैं शेयर ज़रूर करूँगी फ्यूचर में, तो आपको हेल्प हो जाएगी कि कैसे रीपॉट करना है किसी भी सकलेंट को, तो सॉइल मिक्सचर भी उसमें शेयर करूँगी। इसके बाद दोस्तों ये वाला जो प्लांट आप देख रहे हैं ये काफ़ी खूबसूरत प्लांट है, ये है कैंप फायर। ये मेरा दो साल पुराना प्लांट, एक साल पुराना प्लांट है, लगभग एक साल। ये देखिए अब इसकी पुरानी पत्तियां सारी सूख गई हैं, लेकिन ये नई ग्रोथ सारी इसमें आ गई है। अब मैं इसको यहाँ से काट दूंगी तो इस गमले में ये प्लांट बचा रहेगा और इनसे नए प्लांट बन जाएंगे। ये कुछ इस तरीके का देखने में आपको लगेगा। बहुत आराम से गर्मियों में चलता है। गर्मियों में इसको दो घंटे की धूप दें और सर्दियों में फुल सन दें, बहुत आराम से चलता रहेगा। मिट्टी जब पूरी सूख जाए तभी पानी दें। बहुत अच्छा प्लांट है ये। आप अभी आपको नर्सरी में ये कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा, इस तरीके का। इसमें मेरे बहुत से बेबी प्लांट जो हैं वो उग गए हैं, नई स्टेम बन गई है, इसीलिए थोड़ा डिफरेंट लग रहा है। इसकी एग्जैक्ट पिक्चर मैं साइड में लगा दूँगी, मेरे पास इसकी पुरानी फ़ोटो पड़ी होगी, तो ये भी आप ज़रूर ट्राई कीजिए। बेस्ट प्लांट है बिगनर के लिए।
इसके बाद दोस्तों ये है जेड प्लांट और ये वाली जो वैरायटी है, ये वो वैरायटी है जिसमें ऊपर सफ़ेद पत्तियाँ आती हैं। अब सर्दियों में इसमें सफ़ेद पत्तियाँ बनेंगी तो आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। हालाँकि जेड प्लांट गर्मियों में भी अच्छा ग्रो करता है और इस सीज़न में भी अच्छा ग्रो करता है। अगर आपको मिले तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये भी बहुत अच्छा क्राइसुला भी इन दिनों आपको मिलेगा डिफरेंट डिफरेंट शेप की पत्तियों में, जैसे बड़ी पत्तियाँ, गोल पत्तियाँ इस तरीके से। तो ये भी आप ट्राई कीजिएगा। जेड के बाद दोस्तों ये देखिए कलेंचो फैमिली से है ये कलेंचो ग्रैंडी फ्लोरा और बहुत अच्छे से ग्रो करता है। लीफ से भी ये ग्रो कर जाता है, यहाँ से कटिंग लगाएँगे तो भी ग्रो कर जाता है। और लीफ से रिज़ल्ट मैं आपको दिखाऊं इसका, ये देखिए ये इसकी एक पत्ती है जिससे चार प्लांट बने हुए हैं। तो अगर आपको इसकी एक लीफ भी मिले तो भी आप इसको ट्राई कीजिएगा। पत्तियों से भी ये आराम से ग्रो कर जाता है। अगर नर्सरी गए हैं तो एक पत्ती तोड़ कर ले आइएगा, इस तरीके से मिट्टी में रख दीजिए सीधा। ये देखिए इस तरीके से नए प्लांट इसके बन जाते हैं और बहुत जल्दी बन जाते हैं, ऐसा नहीं है टाइम लेते हैं। ये देखिए नीचे छोटे-छोटे बेबी प्लांट इसके कितने बने हुए हैं। तो ये भी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपका गार्डन भर जाएगा। इसको भी सर्दियों में फुल सन दे, गर्मियों में एक दो घंटे की धूप दे, आराम से चलते हैं। इसके बाद दोस्तों ये बड़ा सा मेरा प्लांट है, ये है पेपरोमिया का प्लांट और पेपरोमिया इन दिनों काफ़ी अच्छी ग्रोथ करता है। देखिए इसमें नई नई पत्तियां अब आ रही हैं, नई ग्रोथ इनमें इन दिनों देखने को मिलेगी। तो पेपरोमिया की वैसे दो से तीन वैरायटी आती हैं। ये वाली जो वैरायटी है ये देखिए गोल वाली इसकी पत्तियाँ होती हैं, छोटा मिलेगा आपको नर्सरी से। एक इसमें वेरीगेटेड वैरायटी आती है जो कि वो भी चलती है, लेकिन ग्रीन वाली ये वैरायटी ज़्यादा खूबसूरती से चलती है, ज़्यादा आराम से चलती है। गर्मियों में भी आप इसको बचा सकते हैं, किसी विंडो के पास रख दें या किसी शेडेड प्लेस पर रख दें, ये आराम से चलता रहेगा। सिर्फ पानी का ध्यान रखें, इसमें पानी पंद्रह से बीस दिन में एक बार दें गर्मियों में, सर्दियों में महीने में एक बार दें, आराम से चलेगा। पेपरोमिया है ये, ग्रीन पेपरोमिया, इसको बेबी Rubber plant भी बुलाया जाता है। पेपरोमिया के बाद दोस्तों ये है एक और कैक्टस है जिसकी रीपॉटिंग और सॉइल मिक्सचर मैंने आपके साथ शेयर किया था, बैरल कैक्टस, और ये भी इन दिनों आपको नर्सरी में मिलेगा। इसके अलावा कैक्टस की कोई वैरायटी अगर आप पसंद करते हैं तो ज़रूर लेकर आइएगा। कैक्टस आराम से चलते हैं, इनको आप अगर पानी ना दें तो ज़्यादा अच्छा है, महीने में एक बार पानी दें अच्छे से, बस बहुत है इनके लिए। सर्दियों में हल्की धूप मिल जाए कोई प्रॉब्लम नहीं है, गर्मियों में इनको शेड दें लेकिन ब्राइट लाइट अच्छी मिले। इन Succulents के अलावा दोस्तों सीडम भी बहुत अच्छे से चलता है इन दिनों और गर्मियों में बचाना आसान होता है। सीडम की आपको कटिंग मिल जाए, पत्तियां मिल जाएं, वो भी आप ग्रो कर सकते हैं। सीडम की काफ़ी वैरायटी आती हैं। सीडम एक बीन की टाइप में आता है और एक ग्रास की टाइप में आता है, तो दोनों इन दिनों अच्छे चलेंगे। लेकिन सीडम की जो बीन वाली वैरायटी है जिनमें छोटी-छोटी बीन जैसी लंबी-लंबी पत्तियां होती हैं, वो बहुत ज़्यादा अच्छे से चलता है। इसके बाद दोस्तों लास्ट में मैं ये वाला प्लांट शेयर कर रही हूँ, ये है इचिवेरिया पीच प्राइड और ये वाला प्लांट इसलिए शेयर कर रही हूँ, हालांकि ये प्लांट मैंने अभी लिया है, पहले ये प्लांट मेरे पास था, छोटा प्लांट था इसका, जो कि दो साल मेरे पास रहा। फिर एक मतलब किसी और के भरोसे छोड़ने के कारण, यानी उसमें पानी ज़्यादा होने के कारण वो प्लांट ख़राब हो गया था। फिर से लिया है ये प्लांट। ये प्लांट भी गर्मियों में बच जाता है। इसकी एक छोटी वैरायटी आती है जिसमें पत्तियाँ थोड़ी सी यहाँ से नुकीली होती हैं, तो जैसे कि ये वाली पत्ती आप देख रहे हैं, कुछ इस तरीके की पत्तियाँ होती हैं, लेकिन साइज़ में छोटी होती हैं, वो भी आराम से चलता है गर्मियों में। इसको भी गर्मियों में बचाना आसान होता है। हल्की एक घंटे की या ऐसी जगह जहाँ पर बहुत तेज़ लाइट प्लांट को मिले वहाँ रखिए, लू ना लगे गर्मियों में इस प्लांट को, तो ये बहुत आराम से ग्रो करता है। तो ये भी ट्राई कीजिएगा। लेकिन इसके अलावा जो मैंने पहले आपसे शेयर किए हैं ये सारे प्लांट, ये हंड्रेड परसेंट आप गर्मियों में बचा सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ पानी ज़्यादा ना करें, पानी का ध्यान रखें, आराम से ये प्लांट चलेंगे। तो दोस्तों ये थे मेरे गार्डन के, मेरे एक्सपीरियंस के वो प्लांट जो हमारे गार्डन में हमेशा बने रह सकते हैं। तो इनकी थोड़ी सी देखभाल गर्मियों में करनी पड़ेगी, वो ये कि आपको गर्मियों में इनको दो घंटे की धूप दें, यानी सुबह की धूप दें, उसके बाद इनको छाया मिले और ज़्यादा लू वगैरह इस पर ना लगे। साथ में पानी का ध्यान रखिएगा, बहुत कम पानी भी इनके लिए नुकसानदायी होता है। तो पानी महीने में या बीस दिन में एक बार अच्छे से दें, फिर प्लांट गर्मियों में भी आराम से सर्वाइव कर जाते हैं। और अगर सर्दियों की बात करूँ तो सर्दियों में इनको हल्की धूप मिले, ज़रूर मिले, कम से कम तीन से चार घंटे की, और पानी आप तभी दें जब बहुत अच्छे से मिट्टी इनकी सूख जाए। गमले भी इस चीज़ में रोल अदा करते हैं। अगर आप मिट्टी का गमला इस्तेमाल करते हैं तो उनमें मिट्टी जल्दी सूख जाती है, अगर आप प्लास्टिक के गमले इस्तेमाल करते हैं तो उनमें नीचे तक मिट्टी जल्दी नहीं सूखती है। तो नीचे तक चेक करें तभी पानी दें। इस बात का ध्यान रखते हुए इन प्लांट्स को आप अपने गार्डन में हमेशा बनाए रख सकते हैं। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। कौन सा सकुलेंट इनमें से आपको पसंद आया मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर किसी बिगनर को जानते हैं या किसी प्लांट लवर को जानते हैं, उनके साथ आप ये वीडियो शेयर भी कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ध्यान रखिए, खुश रहिए, बाय बाय।